Subscribe now and click on the bell icon for more updates.
Hello दोस्तों, आज इस video में Samsung Mobile में Flash Notification ON kaise karte हैं इसके बारे में बता रहा हूं, तो बने रहें आप इस वीडियो के अंत तक। उसके बाद आप भी अपने Samsung Mobile में Flash Notification ON जरूर कर पाएंगे। हमारे मोबाइल में कॉल आए और हमें पता चल जाए, इसके लिए हम अपने मोबाइल में बहुत सारी सेटिंग्स करते हैं। जैसे कि अपने मोबाइल में वाइब्रेशन ऑन करते हैं, अपने मोबाइल में रिंगटोन सेट करते हैं ताकि जब भी कॉल आए तो रिंगटोन बजे और हम समझ जाएं कि हमारे मोबाइल में कॉल आ रहा है और हम कॉल को रिसीव कर लें। इसी तरह से हम अपने मोबाइल में Flash Notification भी ऑन कर सकते हैं और Flash Notification ON करने के बाद जब भी हमारे मोबाइल में कॉल आएगा तो पीछे का जो एलईडी लाइट है वह भी बंद चालू होगा। दोस्तों, यह नोटिफिकेशन आने में भी काम करेगा। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में और जानते हैं कि अपने Samsung Mobile में Flash Notification ON kaise karte हैं।
अपने मोबाइल में Flash Notification ON करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग्स ओपन करें। तो चलिए हम क्लिक करते हैं सेटिंग्स में। मोबाइल सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद अब आपको यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग्स दिखाई देंगी। तो आप यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करें। तो आपको उसके लिए थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और उसके बाद एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक कर देना है। एक्सेसिबिलिटी में आने के बाद अब आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पर एडवांस्ड सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। एडवांस्ड सेटिंग्स में आने के बाद अब आप यहाँ पर Flash Notification पर क्लिक करें। Flash Notification में आने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा कैमरा फ्लैश। तो आपको इसे Enable करना है, यानी कि यह पहले से ऑफ होगा तो आप इसे ऑन करें। जैसे ही आप कैमरा फ्लैश को ऑन करेंगे, अब आपके मोबाइल में जब भी कोई नोटिफिकेशन या फिर कॉल आएगा तो आपके मोबाइल के पीछे जो एलईडी लाइट लगी है वह बंद चालू होना शुरू हो जाएगा और उसे देखकर भी आप पता लगा पाएंगे कि आपके मोबाइल में कॉल आ रहा है। इस तरह से आप भी अपने Samsung Mobile में Flash Notification ON कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।